सैमसंग ने दो दिन पहले अपनी ओफिशल न्यूज साइट पर एक पोश्ट किती जिसमें उन्होंने 600 पिक्सल के कैमेरे के बारे में बात किये तो इस वीडियो में आज हम उसी कैमेरे के बारे में बात करेंगे मैं हूँ परियास और आपका सोगा था अपके अपने चैनल ब्योंड स्क्रीन में सैमसंग वर्ल्ड के टोब मुबाइल एंड एलेक्ट्रोनिक के प्लैंस मेकिंग ब्रैंड में आता है सैमसंग अब तक 1.2 बिलियन स्मार्ट फोन सैल कर चुगा है वर्ल्ड में सैमसंग का लागी रूतव है सैमसंग के फोन हर रेंज के आते है 1100 रुपए के पैड से लेके 1 लांक तक के सैमसंग के S20 प्लस तक पिछले कुछ साल में सैमसंग ने बहुत इंप्रूमेंट किया है जो बड़े-बड़े DSLR का साइज होता है वो होता है 30-40 मेड़ पिक्सल पर अब सैमसंग इतना अगर बढ़ चुगा है कि उसने 600 मेड़ पिक्सल वाले कैमरे को रिलीज करने के बाद की है सैमसंग ने वल्ड का पहला 64 में पिक्सल सेंसर वाला फोन रिलीज किया था और अब कुछ समय पहले उसने सैमसंग S20 प्लस रिलीज किया जिसका कैमरा है 108 मेड़ पिक्सल का और अब उनके तयार यह 600 पिक्सल वाले फोन रिलीज करने की क्या आपको पता है human eye का जो estimate पिक्सल साइज है वो होता है 576 मेड़ पिक्सल जबकि सैमसंग ने कहा है कि वो 600 मेड़ पिक्सल वाला कैमरा रिलीज करेगा जो कि human eye से भी बैतर होगा हमारी आँख 450 से लेकर 750 नैनोमेटर के बीच की wavelength ही देख सकती है पर sensor ऐसन यह sensor उससे ऊपर और नीचे की wavelength भी देख सकता है जैसे कि ultraviolet light जो की cancer detect करने में काम आती है हो सकता है यह sensor भी cancer detect करने में मदद कर सके Samsung कोसिस कर रहा है ऐसे sensor बनाने के जो healthcare purpose में भी काम आ सके sensor ही नहीं Samsung कई ऐसी चीजों पर काम कर रहा है जो human limitation से बाहर हो जैसे कि ऐसा sensor जो taste और smell को register कर सके और Samsung ने साथ में यह भी का है कि हो सकता है future में हमारे पास एक ऐसा sensor हो जो की चोटे चोटे microbes को भी देख सके जो की human eye से बिना किसी equipment के देखना impossible है अब बात करते हैं कि यह sensor कब आएगा देखिए इस साल इस sensor का आना तो मुश्किल है अगले साल भी इसका आना मुश्किल ही है क्योंकि जो अब तक का fastest android processor है वो है snapdragon 865 जो की 200 में पिक्सल तक के camera को ही support कर सकता है तो इसे support करने के लिए Samsung को एक नया processor बनाना पड़ेगा जो क क्यापेबल हो सिक संडर में पिक्सल के sensor को चलाने के लिए आज गल टेकनलोजी बहुत जाल डैवलप कर रही है हो सकता है कि यह sensor आपको दो साल से पहले ही मिल जाए तो आज इस वीडियो में बस इतना ही आगे future में जब यह sensor के बारे में और information मिलेगी तो मेरी कोशी से रहे कर दो